Hello everyone, welcome back to the channel Dinesh sir. इस वीडियो में बात करेंगे बारहवीं के बच्चों के लिए Combined passing rule के बारे में। बहुत सारे बच्चों के मन में कंफ्यूजन है कि 100 मार्क की एग्जाम होती है जिसमें से 70 या तो 80 मार्क का रिटर्न पेपर होता है, 20 या तो 30 मार्क का ओरल या प्रैक्टिकल होता है। तो यार 100 में से पासिंग कितना? तो जनरली सबको मालूम है कि 35% बोले तो अपन पास हो गए। लेकिन क्या ओरल और थियरी के मार्क्स अलग पकड़े जाते हैं? दोनों के अंदर 35% लाना होता है, या कोई ऐसा क्राइटेरिया है कि रिटर्न में इतना परसेंट होना ही चाहिए? तो इस पर हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो जो भी बच्चे ट्वेल्थ की एग्जाम देने वाले हैं, अब ये एग्जाम का टाइम टेबल तो आया हुआ है, लेकिन बहुत सारी बातें चल रही हैं, उसके बात नहीं करेंगे। हम ये बात करेंगे कि ये जो Combined passing rule है यहाँ पर, ये क्या है कि अगर कोई बच्चा ट्वेल्थ की एग्जाम देता है तो उसमें वो रिटन एग्जाम देता है और ओरल्स और प्रैक्टिकल्स देता है, तो वो पास होने का रूल क्या है? तो बहुत से बच्चों को पता नहीं है, तो यहाँ पर बताना चाहूँगा। जैसे कि मैं एग्जाम्पल लेता हूँ फिजिक्स, अगर कोई साइंस का बच्चा है तो, या तो मैं मैथ्स ले लेता हूँ। अभी यहाँ पर दोनों अलग अलग है। फिजिक्स के अंदर 70 मार्क का रिटर्न पेपर, 30 मार्क का प्रैक्टिकल होता है। मैथ्स की बात करेंगे तो 80 मार्क का रिटर्न पेपर और 20 मार्क का प्रैक्टिकल होता है। अब यहाँ पर आपका कोई भी सब्जेक्ट हो सकता है। आप यहाँ पर फिजिक्स की जगह केमिस्ट्री या बायो समझ लो, या मैथ्स की जगह पर अगर आपका कोई 80 मार्क का पेपर है, इंग्लिश, हिंदी या ओसी, अकाउंट, इको, एसपी या आर्ट्स का कोई सब्जेक्ट है, psychology, sociology, philosophy, history, geography, education, economics, कोई भी सब्जेक्ट है, तो कोई भी सब्जेक्ट आप इसके ऊपर आओ कि आपका जो पेपर है 70 मार्क का है रिटर्न या 80 मार्क का है। अब अगर 70 मार्क है मतलब 30 मार्क जो है प्रैक्टिकल्स है और 80 मार्क है मतलब 20 मार्क्स प्रैक्टिकल्स या तो ओरल्स है। तो अगर सर मैं यहां पर ये 30 में से काफी अच्छे मार्क्स लेकर आ जाता हूं, अगर ये 30 में से मैं समझो कि 29 मार्क्स लाता हूं, वाह, पहले तो आपको बहुत बड़ी कॉन्ग्रेचुलेशन। लेकिन सर ये जो रिटर्न एग्जाम है 70, इसमें से मुझे 8 मार्क्स ही मिला, तो क्या मैं पास हो पाऊंगा? क्या मुझे पास माना जाएगा? तो यहां पर बता दूं बच्चों कि 70 में से 8 मिला तो यहां तो आप थियरी में फेल हो गए हो, लेकिन प्रैक्टिकल में आपने अच्छा स्कोर किया है। तो होता क्या है, जब आपका फिजिक्स का रिजल्ट आएगा तो वो 100 में से लिख के आएगा। तो होता क्या है, ये 8 और जो 29 है इनको प्लस कर देंगे तो 29 और 8 हो जाएगा 37, यानी आपने 100 में से 37 स्कोर किया। क्या ऐसा कोई क्राइटेरिया है कि 70 मार्क या 80 मार्क का पेपर है उसमें से कम से कम इतना 20-25% आना चाहिए? तो ये पहले था, जब नया पैटर्न आया था 70-30 का पहले, तब ये रूल आया था, बट वो एक साल के अंदर ही स्क्रैप कर दिया गया क्योंकि उसकी वजह से बहुत सारे बच्चे फेल हो रहे थे कुछ सालों पहले। उसके बाद से उसको स्क्रैप कर दिया गया उस रूल को। कभी आप गूगल करोगे तो आपको वहां पर दिखेगा कि 20 या 25% marks are compulsory in the theory to pass. तो वो अब नहीं है, महाराष्ट्र बोर्ड ने वो स्क्रैप कर दिया रूल। अब डायरेक्ट Combined passing rule है। मतलब क्या, Eight plus twenty nine thirty seven, hundred में से थर्टी सेवन आया। अगर आपका सौ में से पैंतीस या उसके ऊपर आता है सो यू आर पास। तो ये जो बच्चे पास होने से डरते हैं उनके लिए मैं बता रहा हूं। अब समझो मैथ्स है, अब आपने ट्वेंटी में से यार एटीन मार्क्स लाए हैं, ओके, तो होगा क्या, ये अस्सी में से मार्क्स लाना है। समझो आपने अस्सी में से सत्रह मार्क्स ही लाए, बस खत्म, तो कितना मिल गया, सत्रह और अठारह पैंतीस मार्क हो गया सौ में से। तो अगर सौ में से पैंतीस आ गया तो यू आर पास। अब कोई भी सब्जेक्ट हो आपका, accounts, eco, O C S P, philosophy, psychology, sociology, history, geography, Hindi, Marathi, English, Urdu, कोई भी सब्जेक्ट है, वो अस्सी मार्क का या सत्तर मार्क का, यहाँ पर आपके प्रैक्टिकल थियरी और प्रैक्टिकल्स मिला के जो भी मार्क्स आते हैं वो प्लस करते हैं। अगर वो थर्टी फाइव या उसके ऊपर है so you are pass in that subject, आप फेल नहीं हो, आप पास हो। ओके, अगर कोई बच्चा है सर उसको ये सेवेंटी प्लस थर्टी है, ध्यान से देखो, अगर सेवेंटी और थर्टी है सर, कोई सब्जेक्ट है ऐसे, सर इस थर्टी में से थर्टी आ गया, बोलो यहाँ सत्तर में से सिर्फ पाँच लाया बच्चा रिटर्न में, क्या करोगे सर, पास करोगे कि फेल करोगे? सो बेटा मैं क्या करूंगा, सेवेंटी प्लस थर्टी हो गया हंड्रेड, और यहाँ पर जो मार्क्स है फाइव और थर्टी मिलके थर्टी फाइव, तो वो बच्चे को हम पास काउंट करेंगे। समझ में आ रहा है? तो ये होता है combined passing rule in HSC. मतलब बोलते हैं ना कि फेल होना नामुमकिन है, पास होना बड़ा आसान है, लेकिन क्या आप थर्टी फाइव के लिए मेहनत करेंगे? बिल्कुल नहीं। आपको हमेशा याद रखना है कि कम से कम फिफ्टी परसेंट ऑन एवरेज लाना है आपके जो मेजर सब्जेक्ट है। साइंस वालों की बात करें तो पीसीएम या पीसीबी ग्रुप के अंदर फिफ्टी परसेंट के ऊपर ज़्यादा मार्क्स लाना, समझ में आ रहा है? और इस तरह से लाना, अगर आप समझो फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, मैथ्स है, समझो फिजिक्स में चालीस मार्क आ गए, केमिस्ट्री में बावन मार्क आ गए, तो ये तो पचास क्रॉस हो गया, बट ये हुआ नहीं, यहाँ दस मार्क कम थे, तो आपको वो दस मार्क मैथ्स में कवर करना चाहिए। दस और दो आठ मार्क कम है, अगर आप यहाँ फिफ्टी एट ला देते कम से कम, तो यहाँ का आठ और यहाँ का दो, दस मार्क इसको ऐड होगा, सब फिफ्टी फिफ्टी हो गए, आपका फिफ्टी परसेंट आता है। तो क्या एग्जैक्ट इतना ही लाना? नहीं, थोड़ा ज़्यादा लाना यार। मतलब आप अगर एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हो किसी भी, तो आपको याद रखना कि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स हो या फिजिक्स केमिस्ट्री बायो या आपका कॉमर्स का कोई सब्जेक्ट हो, आर्ट्स का सब्जेक्ट हो, तो मेजरली कोशिश करो कि आपका ऑन एवरेज जो मेजर सब्जेक्ट है या टोटल में फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा मार्क्स लाओ। नहीं तो आगे चल के बहुत सी ऐसी एंट्रेंस एग्जाम होती है जहां पर 50 परसेंट का क्राइटेरिया नहीं होने की वजह से आप उस एग्जाम के लिए एलिजिबल नहीं रहते, उस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए एलिजिबल नहीं रहते। तो ये बड़ी बड़ी बातें हैं आप लोगों के लिए, सिंपल भाषा में मैंने बताने की कोशिश की। ये है आपका Combined passing rule. ये जो रूल है इसके तहत कोई बच्चा फेल नहीं होता है, साइंस वाला तो बिल्कुल नहीं होता है। कॉमर्स आर्ट्स वाले बच्चे जो है उनका थोड़ा एटी ट्वेंटी जो है अगर वो लिखेगा नहीं, क्योंकि उनका ओरल जो है ट्वेंटी मार्क ही होता है अगर ये बात करें तो यहाँ पर अगर ज़्यादा से ज़्यादा बीस स्कोर कर सकते हो, तो अगर यहाँ बीस किया तो यहाँ तो पंद्रह तो चाहिए, तो अस्सी में से कम से कम पंद्रह लिखना पड़ेगा। बट ये साइंस वालों के लिए ज़रा ये है कि सत्तर में से अगर पाँच मार्क भी आ जाते हैं, मैंने बताया अगर तीस में से तीस ला दिया, प्रैक्टिकल वगैरह में स्कोर करना आसान होता है, तो यहाँ पाँच भी आ गए ना सत्तर में से तो भी वो पास हो जाता है।
तो बस इतनी जानकारी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, तो वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करो, और इतना ही नहीं, चैनल पर पहली बार आए चैनल को पहले आप सब्सक्राइब करो और दोस्तों को भी जरूर बताएं। Bye everyone, take care.